नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ 24 में। दोस्तों, वीडियो का थंबनेल देखकर और उसका टाइटल देखकर आप लोग समझ गए होंगे कि आज हम किस विषय पर आप लोगों से बातचीत करने वाले हैं। दोस्तों, शिवानी कुमारी के बारे में हम आप लोगों से बातचीत करने वाले हैं। थंबनेल में आप लोगों ने देखा होगा, मैंने लिखा है कि हार कर भी जीत गई शिवानी, और सच भी है। दोस्तों, शिवानी बिग बॉस से बाहर आ चुकी हैं और बाहर आने के बाद जो उनके दर्शक थे, जो उनके समर्थक थे, जो उनके परिजन थे, जो उनके चाहने वाले थे, सब में एक कौतूहल सा मच गया है। कहीं ना कहीं जो लोगों की उम्मीदें थी कि शिवानी विनर बन के आएगी, 101% Shivani Bigg Boss season OTT 3 जीत कर ही वापस आएगी, लेकिन सबकी सोच पर पानी फिर गया। क्या हुआ शिवानी के साथ? क्यों शिवानी बिग बॉस जीतने से पहले वापस आ गई? और हम क्यों दावा कर रहे हैं कि हार कर जीत गई शिवानी? इसी मुद्दे पर बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों से इस विषय पर बातचीत करूंगा कि आखिर क्यों हार कर जीत गई शिवानी। दोस्तों, शिवानी के बारे में अब मैं ज़्यादा कुछ आप लोगों को बताऊं तो उसकी ज़रूरत है नहीं, क्योंकि शिवानी इस समय की सुपरस्टार है और जब से वो बिग बॉस OTT season 3 में गई तब से तो और ज़्यादा सुर्खियों में बनी रही। जो कुछ नहीं जानते थे लोग वो भी शिवानी के बारे में जानने लगे। तो शिवानी के बारे में अब बार बार उसी बात को रिपीट करने का कोई मतलब नहीं निकलता है, तो मैं सीधा टॉपिक पे बात करूंगा कि आखिरकार क्यों हार कर जीत गई शिवानी। क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र से आने वाली एक लड़की जिसकी कभी उसने कल्पना तक नहीं की थी, जिसने खाली ख्वाबों में ये सोचा था, जिसने कभी सपनों में ये देखा था कि कभी मैं बिग बॉस के सेट पर जाऊंगी, और उसका सपना साकार हुआ, वो वहां तक पहुंची और गई। लेकिन जब शिवानी ग्रामीण क्षेत्र की धरती से चलकर और बिग बॉस के सेट पर जाती है कि पहले दिन से ही शिवानी के पीछे लोग बाग हाथ धो के पड़ गए और पहले ही दिन एलिमिनेशन का सामना करना पड़ा, एलिमिनेट हुई, जनता ने प्यार दिया, फिर अंदर गई, फिर एलिमिनेट हुई, फिर जनता ने प्यार दिया, फिर अंदर गई। तो कहीं ना कहीं बार बार जब शिवानी का एलिमिनेशन हो रहा था और जिस तरह से एलिमिनेशन होने के बाद शिवानी फिर से बिग बॉस के घर के अंदर हो जाती थी, लोगों में एक भरोसा बन गया था, लोगों में एक विश्वास बन गया था कि इस बार बिग बॉस OTT season 3 की विनर सिर्फ शिवानी है। एक कहावत है कि जब दीपक जलता है तो पाखियाँ बहुत सारी उड़ने लगती हैं उसे बुझाने के लिए, लेकिन दीपक कभी पाखियों की तरफ ध्यान नहीं देता और वो अपनी लय में मगन रहता है और अंत में वही पाखियाँ अपना पंख झाड़कर मर जाती हैं। तो दीपक है शिवानी, और जो इर्द गिर्द लोग हैं उस पर भी मैं बातचीत करूंगा। जो इर्द गिर्द लोग हैं वो हैं पाखी, और अंत में पंख झाड़कर स्वयं मर जाएंगे, उनका स्वयं पतन हो जाएगा और शिवानी दीपक की तरह यूं ही जलती रहेगी। वो लड़की बिग बॉस के सेट पर गई, लगातार उसका एलिमिनेशन होता रहा और बिग बॉस के घर के अंदर जितने भी ये चमकीले चेहरे वाले लोग थे, जो कंटेस्टेंट थे, जिन्होंने शिवानी के साथ ऐसे ऐसे बर्ताव किए कि वो बेटी जबरदस्ती बिग बॉस के घर के अंदर हंस रही थी, लेकिन यातनाएं तो वो रोज झेल रही थी। किसी ने उसको बदतमीज का ताज पहनाया तो किसी ने उसको देहाती का ताज पहनाया, किसी ने उसको गंवार का ताज पहनाया। जिसके मुंह में जो भी आया उसने अपने शब्दों से शिवानी को नवाजा। लेकिन बेबस और लाचार मजबूर वो बेटी सबके दंश झेलती रही, सहती रही। अगर शिवानी की जगह पर अमीर घराने वाली हस्ती होती या अमीर घराने से ताल्लुक़ रखने वाली कोई बेटी होती तो क्या आप लोग उसको इस तरह परेशान करते? शिवानी बिग बॉस से बाहर तो आ गई दोस्तों, लेकिन एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, आप लोग भी महसूस कीजिएगा, शिवानी के बारे में ही एक पंक्ति में बोलना चाहूँगा कि ये समझिएगा कि ये शिवानी कह रही है कि चली जाऊंगी मगर यादें सुहानी छोड़ जाऊंगी, चली जाऊंगी मगर यादें सुहानी छोड़ जाऊंगी, आपके दिल में एक ऐसी कहानी छोड़ जाऊंगी कि कभी रोओगे कभी मुस्कुराओगे, मैं प्यार की वो कहानी छोड़ जाऊंगी। और शिवानी छोड़कर भी आई है। जब तक बिग बॉस के घर के अंदर वो थी तो बिग बॉस के घर के अंदर जितने भी कंटेस्टेंट थे, पेट में उनके चुल्ल हो रही थी, सिर्फ शिवानी से। शिवानी से सही पूछिए तो उनकी फटी पड़ी थी। इसीलिए तो मैं कहता हूं कि शिवानी हार कर जीत गई, क्योंकि एक अकेले गांव की लड़की उन सारे अमीर हस्तियों पर भारी पड़ी कि सबकी फाड़ के रख दी, सबकी अंदर अंदर ऐसे ऐसे कर रही थी। शिवानी ने फाड़ कर रख दिया सबको। तो आप समझिए कि उस गांव की साधारण बेटी में कितना पावर था कि आप लोगों को, आप लोगों के कलेजे को कपा के रखी थी जब तक वो अकेले थी वहां पर। अब तो वो आ गई। और बीच में आप लोग तो जीतने की तमाम जद्दोजहद में तमाम तरीके अपनाते रहे, छल किए, द्वेष किए, मतभेद किए, लेकिन शिवानी को देखिए, शिवानी ने बीच में कहा था कि मैं बिग बॉस से हाथ जोड़ के विनती करती हूँ कि मुझे बिग बॉस से बाहर निकाल दीजिए, मैं घर जाना चाहती हूँ, मैं नहीं जीतना चाहती। और आप लोगों ने कभी कहा? आप लोग तो खाली उसको नीचा दिखा के कहीं ना कहीं आप लोगों की इसलिए फट रही थी, जल रही थी कि आप लोग चाहते थे कि शिवानी कहीं ना कहीं एक मिसाल पेश कर देगी कि यार ये अमीरों की बस्ती में ये गरीब कहाँ से आ गई, जीत के चली गई।
कहीं ना कहीं आप लोगों की, कहीं ना कहीं आप लोगों को अपनी काबिलियत पर शक था, आप लोगों को अपनी ऑडियंस पर भरोसा नहीं था, आप लोगों को अपने आप पर भरोसा नहीं था, लेकिन गांव की उस बेटी ने आपको हिला कर रख दिया। और वादा करता हूं कि जितने भी कंटेस्टेंट हैं, कभी शिवानी को मरते दम तक आप लोग भूल नहीं पाएंगे। इसलिए नहीं भूल पाएंगे क्योंकि उस बहादुर बेटी ने ऐसा छाप छोड़ा है आप लोगों के दिल में ना, आप लोग बताएं चाहे ना बताएं, लेकिन जनता पूरी जानती है कि आप लोगों के दिल में वो धधक रही है और तड़प रही है। कहीं ना कहीं आप लोगों को कौतूहल सा मचा हुआ है, आप लोगों के दिल में कौतूहल सा मचा हुआ है कि यार अगर शिवानी होती तो क्या होता, अच्छा हुआ चली गई, है ना। चलिए अब मैं उन लोगों से बातचीत करना चाहूँगा थोड़ा सा कि शिवानी गांव की सरजमी से चलकर जब माया नगरी मुंबई सबसे बड़े रियलिटी शो बिग बॉस तक पहुंचती है, बिग बॉस में जैसे उसकी एंट्री होती है और इधर का जो वातावरण होता है वो शुरू हो जाता है। एक शिवानी के ही गांव की थी पंडिताइन चाची, उनका वीडियो वायरल हुआ था, हमारे एक पत्रकार बंधु ने कवरेज किया था, जिसमें पंडिताइन चाची का जो एक शब्द था, उन्होंने ये कहा था कि क्या मेरी बिरादर है क्या, तो उसको जो है हम सपोर्ट करें। क्यों पंडिताइन चाची, आज के इस नए दौर में इक्कीसवीं सदी में जहां पर चंद्रयान थ्री लॉन्च किया जा रहा है, वहां पर आज भी आप लोगों को जातिवादी, धर्मवादी, पाखंडवादी, ऊंच नीच, ये मानसिक कीड़ा आप लोगों को गुलाम कर रखा है। कहीं ना कहीं आप लोगों को ये नहीं लगता था कि गांव की है, आपके पूरे गांव का नाम हो रहा है, आपके पूरे ज़िले का नाम हो रहा है, आपके राज्य का नाम हो रहा है, आपके देश का नाम हो रहा है, तमाम उन बेटियों का नाम रोशन हो रहा है जो आमतौर पर बेटियां सिर्फ घरों तक सिमट कर रह जाती हैं, कुछ कर नहीं पाती हैं और आगे जब बढ़ना चाहती हैं तो उनको तमाम ताने बाने मिलते हैं, तमाम समाज में ऐसे लोग मिलते हैं जो बेटियों को आगे नहीं बढ़ते देखना चाहते, उनके रास्ते के कांटे बन जाते हैं। लेकिन शिवानी आज हजारों लाखों करोड़ों उन बहन बेटियों के लिए एक मिसाल बन गई कि आने वाले दिनों में लोग यही कहेंगे कि बेटी हो तो शिवानी जैसी। तो शिवानी का एक निम्न वर्ग में पैदा हो जाना, गरीब घर में पैदा हो जाना, तो ये उसकी गलती तो थी नहीं। फिर शिवानी ने आपसे कुछ लेकर या आपसे भीख मांग कर तो इस, इस मुकाम तक पहुंची नहीं। अपनी काबिलियत पर और अपनी मेहनत पर, अपनी लगन पर भरोसा रखते हुए और कदम से कदम मिलाते हुए आगे बढ़ती गई, तब जाकर आज इस मुकाम तक पहुंची थी। लेकिन उसके जाने के बाद बाहर का जो वातावरण था, तो किसी को जातिवादी कीड़ा काट रहा था, किसी को नफरती कीड़ा काट रहा था, किसी को जलने वाला कीड़ा काट रहा था जो उसकी तरक्की से जल रहे थे।
हम तो ये सोचते थे कि सिर्फ बिग बॉस के कंटेस्टेंट जितने भी थे जो शिवानी से परेशान थे, जिनको शिवानी से डर था कि वही परेशान है, लेकिन इधर भी लोग परेशान थे। अब शिवानी बिग बॉस के घर बिग बॉस के घर से बाहर आ चुकी है। अब आपकी हिम्मत है, अब जाके उसके सामने जाइए, उससे सवाल कीजिए, उससे पूछिए। आपको पता है कि जिस समय वो बिग बॉस के घर के बाहर आई थी और जब उसके परिजनों को पता चला था, जब उसके समर्थकों को पता चला था, तो वो लम्हा कैसा था आप लोग क्या जाने। माँ का रो रो कर बुरा हाल, बहन का रो रो कर बुरा हाल, उसके भाई गोरेलाल का रो रो कर बुरा हाल, उसके पूरे चाहने वालों का रो रो कर बुरा हाल, उसकी सहेलियों का बुरा हाल, उसके गांव वालों का बुरा हाल। आप लोगों को तरस नहीं आता था। क्या करेंगे शिवानी का आप लोग? अब बढ़ते कदम को तो कोई रोक नहीं पाया, क्योंकि शिवानी एक पानी की धार है और बहते पानी को कभी किसी ने रोका नहीं और किसी से रोका भी नहीं गया। पानी की बहती धार को कभी किसी ने नहीं रोक पाया। तो शिवानी वही बहती हुई पानी की धार है। और शिवानी हार कर इसलिए जीत गई क्योंकि जो चीज़ उसके लिए सपना सा लगता था, जब वो वहां पर पहुंची तो उसी दिन वो जीत गई कि कम से कम अगर वो जाती बिग बॉस का जो सेट था, अगर उस सेट पर जाकर वो ऐसे करके चली आती ना, तो उसी दिन वो जीत गई। क्योंकि लोग बाग तो बिग बॉस के घर के पास तक नहीं जाने देते, वहाँ पर ब्लॉगिंग भी नहीं करने देते, वहाँ पर वीडियो और सेल्फी भी नहीं लेने देते। लेकिन शिवानी तो बिग बॉस के घर के अंदर रह के आई है, तो वो तो उसी दिन जीत गई। लेकिन सच बताऊँ तो इतनी पीड़ा हुई कि जिसको मैं बयां नहीं कर सकता। और एक बंदे के पास सारे कंटेस्टेंट जो थे जिन्होंने शिवानी के साथ जो कुछ किया वो तो किया ही, लेकिन एक बंदा जो है Arman Malik, उसकी तो कुछ ज्यादा ही फटी पड़ी थी भाई। मतलब शिवानी से इतना डर, इतना डर Arman Malik शायद पुलिस से भी इतना नहीं डरा होगा जितना शिवानी से डरता था। बार बार उसके कैरेक्टर पर सवाल उठाना, उसको बदतमीज बोलना। अरे आपकी कितनी तमीज है भाई साहब, आप अपनी तमीज को देखो, पुलिस आपको ढूंढ रही है। नाबालिग बच्ची के साथ रेप किया आपने, वो भी घर की नौकरानी के साथ, आरोप है आप पर, पुलिस आपको ढूंढ रही है। और हो सकता है कि जब बाहर आए तो सजी सजाई बारात आपके सामने आपका इंतजार कर रही है। एक पत्नी में आपका जी नहीं भरा, दो दो पत्नियां रखे हैं और सवाल उस लड़की पे उठा रहे थे।
इसीलिए ना कि शिवानी गांव से है और एक दिन वही गांव की बेटी एक ऐसा इतिहास रचेगी कि आप जैसे लोग अपॉइंटमेंट लेंगे उससे मिलने के लिए। शिवानी को भी मैं एक बात कहना चाहता हूं कि शिवानी, हमेशा जिस तरह से बेटा आज तक तुमने किया है, कभी भी अपना जमीर मत खोना और कभी भी ये दिन मत भूलना जो दिन आपको इन अमीरों ने दिखाए हैं और जो दिन बिग बॉस ने आपको दिखाया है, कभी मत भूलना। क्योंकि यही जमीन से जुड़े लोग, गांव देहात में रहने वाले लोग और अपने शहर के आस आसपास पड़ोस के शहर के रहने वाले लोगों ने भी आपको बहुत ज़्यादा प्यार दिया है, आपको बहुत ज़्यादा स्नेह किया है। लेकिन ये जो चंद अमीर लोग हैं ना, जिनको दौलत के नशे का घमंड था, ये अपनी दौलत के नशे की चकाचौंध में अमीर और गरीब में बहुत बड़ा अंतर निकाल देते हैं, जिसका सामना करना बहुत कठिन सा हो जाता है, बड़ा मुश्किल हो जाता है। और इस बीच में जितने भी लोग थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने जिनको जातिवादी कीड़ा काट रहा था। अरे शिवानी दलित वर्ग से आती है, शिवानी एससी वर्ग से आती है, अछूत है। तो उन लोगों को भी बताना चाहूँगा कि इक्कीसवीं सदी में आप जी रहे हैं तो कम से कम इस नई सदी में आप जी रहे हैं तो कम से कम इस जातिवादी मानसिक कीड़े को निकाल कर फेंक दीजिए। यही मानसिक कीड़ा आप लोगों को बर्बाद कर रखा है, आने वाले दिनों में इससे भी कहीं ज़्यादा ना बर्बाद कर दे आप लोगों को। और बिग बॉस के बारे में मैं जो एक बात कहने जा रहा हूं दोस्तों, इसमें आप लोग बहुत ज़्यादा कमेंट कीजिएगा और हकीकत अगर आप लोगों को इसमें सच्चाई लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बिग बॉस के बारे में बताऊंगा कि जिस तरह से बिग बॉस में बड़े बड़े सेलिब्रिटी जाते थे, दांत फाड़ कर जो है कहते थे, अरे शिवानी तुम्हारी भाषा खराब है, तुम तो बदतमीज हो, तुम्हारी बात करने की तमीज़ नहीं। वो रो रो कर बेचारी कहती थी, सर मेरी भाषा ही है सर, मैं ऐसे ही बोलती हूँ सर। अरे लानत है अंग्रेजों तुम पर, तुम भी गांव से गए हो, तुम भी गांव की खाक छान कर गए हो, आज तुम अंग्रेज बन गए। तुम लोग दो दो तीन तीन बीबियां रखते हो, हाँ, अपने बच्चों को अनाथ बनाकर छोड़ देते हो, बाप तुम बने रहते हो, बच्चे अनाथ बने घूमते रहते हैं, और तुम तमीज़ बता रहे थे उस बेटी को। अपना तमीज़ सुधारो सब लोग। आप लोगों में कितनी तमीज़, आपके बच्चे कोर्ट पहुंच जा रहे हैं कि मेरा पापा ये है, और पापा कहता है कि मैं नहीं जानता इसको, मैं नहीं जानता इसको। तो आप लोग अपना तमीज़ सुधारिए। बड़े बड़े सेलिब्रिटी गए और उसको जो कोई बदतमीज बोल रहा है, कोई ये बोल रहा है।
क्या बात। और रही बात बिग बॉस की, तो बिग बॉस के बारे में मैं ये बताना चाहूंगा कि बिग बॉस जी आपको कोई नहीं जानता था। भारत की लगभग 45% आबादी आपको नहीं जानती थी, आपके सेट को नहीं जानती थी, लेकिन शिवानी की वजह से 100% लोग आपको जानने लगे। क्यों जानने लगे? खाली उस लड़की की वजह से, क्योंकि लोग बाग उस लड़की को देखना चाहते थे, ना कि आपके बिग बॉस शो को। सिर्फ शिवानी को लोग बिग बॉस में देखना चाहते थे, बिग बॉस नहीं देखना चाहते थे। सिर्फ शिवानी को देखने के लिए लोग बाग बिग बॉस देखना शुरू किए थे। अब शिवानी आ गई बिग बॉस में। इसके बाद ये आपके बिग बॉस का एक नया इतिहास रचा जाएगा कि पब्लिक कभी बिग बॉस को पसंद नहीं करेगी, कोई देखेगी तक नहीं। और शिवानी को आपने अब तक इसलिए टांग के रखा था क्योंकि आपको खुद पता था कि अगर शिवानी चली जाएगी तो हमारा शो फ्लॉप हो जाएगा, शो चलेगा नहीं, लोग देखेंगे नहीं। और ये सच भी था। इसीलिए शिवानी को आप लोगों ने अब तक टांग के रखा था, आप लोगों की मजबूरी थी, क्योंकि आप तो शुरू से ही शिवानी को नहीं जिताना चाहते थे। लेकिन आपको ये भी पता है, आपको ये आभास हो गया है कि शिवानी की वजह से 55% लोगों ने बिग बॉस देखना शुरू कर दिया। गांव में जब हम लोग इंटरव्यू के लिए जाते थे, लोगों से पूछते थे कि बिग बॉस देखती, कहा भैया इससे पहले तो हम बिग बॉस जानते ही नहीं थे, सिर्फ शिवानी की वजह से हम लोग बिग बॉस देखने लगे हैं। कोई कहते थे जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो मोबाइल के बारे में नहीं जानते, वो भी देखना शुरू करते। अपने बच्चे से कहते थे बेटा वो लगाओ जिसमें शिवानी आती, क्या बोलते हैं उसको, बिग बॉस तक नहीं बोल पाते थे। तब वो लोग शिवानी बोलते थे, Shivani Kumari bigg boss, तब वो आते थे तो बिग बॉस दिखाते थे। जियो सिनेमा कोई नहीं जानता था। अब गांव के लोग फोन फोन लगाना तो छोड़ दीजिए, यहाँ तक कि कोई सब्सक्राइब तक नहीं कर सकता था जियो सिनेमा को। लेकिन शिवानी की वजह से लोगों ने जियो सिनेमा ऐप डाउनलोड किया, उसको सब्सक्राइब किया, सब्सक्रिप्शन लिया, फिर उसके बाद वोट किए, सिर्फ शिवानी से प्यार करने के लिए, शिवानी को वोट देने के लिए। तो इसीलिए शिवानी के साथ तो टोटल छल हुआ है, इसमें कोई कहने की बात नहीं। बिग बॉस ने भी छल किया है और साथ में जितने कंटेस्टेंट थे उन्होंने तो शिवानी के साथ जो किया है उसका जवाब तुम्हें जनता बराबर देगी। अरे आप लोग अपना ज़मीर भूल गए, अपना वजूद भूल गए थे आप लोग। आप लोगों को ये तक नहीं पता था कि कभी हम भी जिल्लत भरी ज़िंदगी झेल कर इस मुकाम तक पहुँचे हैं। और हो सकता है आप लोग अमीर ख़ानदान में जन्मे हो तो अमीरी आपको विरासत में मिली हो, लेकिन शिवानी को तो अमीरी विरासत में नहीं मिली, उसने बनाया है, स्ट्रगल किया है उसने। गांव की वो ज़िंदगी जी है शिवानी ने जिसको देखकर आप लोगों को घिन आ जाएगी।
बिग बॉस शो के अंदर आपने देखा था, जब थाली से खाना गिर जाता तो उस खाने को उठाकर वो खा लेती थी और आप लोग छी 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 करते थे। पता है वक्त की मार जब इंसान पर पड़ती है ना तो अच्छे अच्छे टूट कर बिखर जाते हैं। बिखरेंगे आप लोग भी। किसी के पतन का कोई रास्ता नहीं होता, कोई समय नहीं होता कि किस समय आ जाए। शिवानी तो संभल जाएगी क्योंकि वो ऑलरेडी ज़मीन से जुड़ी हुई है, वो ज़मीन पर बैठी हुई लड़की है, तो उसको गिराएगा कौन? वो ज़मीन से जुड़ी हुई बेटी है, वो ज़मीन पर गिरी हुई है, तो उसको कौन गिराएगा? और आप लोग तो बने बनाए खड़े हुए हैं ना, आप लोगों को खड़ा होना आता है भाई सब प्रोफेशनल तरीके से, लेकिन जब आप गिरेंगे ना तो उठ नहीं पाएंगे। और शिवानी की तो पैदाइशी मिट्टी है, मिट्टी लेकर वो गई थी, मिट्टी खाकर वो रही बिग बॉस के घर के, उसमें भी आप लोगों के पेट में चुल हो गई जब शिवानी ने मिट्टी खा, अरे शिवानी ने मिट्टी खाया ना, आप लोगों को शर्म लग गई। और चीज़ के लिए तो आप फिल्में बनाएंगे, फिल्में शूट करेंगे, ये कसम है हिंदुस्तान की मिट्टी की, ऐसे करते हैं। हाँ, हम ये देश की मिट्टी खाते हैं। और उस उस बहादुर बेटी ने हकीकत में मिट्टी थोड़ा सा खा लिया, आपके पेट में चुल हो गई। लेकिन हमें खुशी है, खुशी इस बात की है कि वो हमारे परिवार का एक हिस्सा है, हमारे गांव समाज की एक बेटी है। वो हार गई ज़रूर, लेकिन हम लोगों के लिए वो जीती है। तो जो बहुत सारे लोग थे जिनके पेट में गुड़गुड़ हो रही थी, चिलचिल हो रही थी, अब शिवानी का क्या कर लेंगे आप, उसका क्या ले लेंगे आप? जनता उसका, जनता उसको प्यार करती है। लेकिन बिग बॉस आपको तो बहुत बड़ा झटका लगा है और इस झटके को आपको झेलना होगा। आने वाले दिनों में आप देख लीजिएगा कि आपकी टीआरपी कहाँ से और कहाँ तक चली गई। फिलहाल शिवानी जहाँ से गई थी आज फिर वहीं पर आ गई, ना तो उसका कुछ गया बल्कि उसने कुछ पाया। तो शिवानी ए, हम लोगों के लिए एक विजेता है और हम तो नहीं मानते कि शिवानी हार कर आई है। और शिवानी अगर देख रही है इस वीडियो को तो बहन खूब खुश रहो, मस्त रहो और खूब मुस्कुराओ। कभी मलाल मत करना कि हम हार कर आए हैं यार, कभी मत, बिल्कुल सोचना ही नहीं कि हम हार कर आए हैं। आप विजेता हो और अब जो बिग बॉस से विजेता निकलेगा वो हारा हुआ कैंडिडेट होगा, लेकिन आप तो हकीकत में विनर आप ही हैं, क्योंकि हम और हमारे जैसे तमाम जो आपके भाई बहन हैं, जो आपके समर्थक हैं, जो आपके ऑडियंस है, जो आपको प्यार करने वाले लोग हैं, वो आपके साथ हैं और वो आपको विनर मानते हैं। तो दोस्तों Shivani Kumari को कितने लोग ये मानते हैं कि शिवानी हार कर जीत गई है, bigg boss OTT season three की विजेता है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।